एक बार एक छोटे से गाव में राम और सोनू नाम के दो घनिष्ट मित्र रहते थे। वे दोनों हमेशा रोमांचक यात्राओं और नए अनुभवों की तलाश में रहते थे। एक दिन उन्होंने गाव में एक रहसियमेग गुफा के बारे में सुनी। लोगों ने कहा कि ये गुफा भूतिया है और वहां जाना खतरनाक हो सकता है। लेकिन राम और सोनू ने इसे चुनौती के रूप में लिया और गुफा की सच्चाई जानने का निश्चे किया। उन्होंने अपने साथ थोड़ा सा खाना, पानी और एक टॉर्च लिया और जंगल की ओर निकल पड़े। गाववालों ने उन्हें चितावनी दी लेकिन दोनों दोस्तों की जिजनासा ने उन पर कोई असर नहीं किया। जब वे जंगल में पहुँचे तो वहाँ घने पेडों के बीच से मुश्किल से ही सूर्ज की रोशनी जमीन तक पहुँच रही थी। चारों और गहरी शांती और सनाटा था बस कभी-कभी किसी उलू की आवाद सुनाई दे रही थी। कुछ समय बाद वे उस रहस्यमी गुफा के द्वार पर पहुँचे। गुफा का मुख विशाल और डरावना था और उसके चारों और जंगल की लताएं लिपटी हुई थी। दोनों का दिल तेजी से धरक रहा था लेकिन उत्साह के कारण उन्हें बिना किसी हिचके चाहट के गुफा के अंदर कदम रखा। गुफा के भीतर घना अंधेरा था और टपकते पानी की आवाजें गुंज रही थी। ये वातावरन और भी भयावह लग रहा था। उन्हें देखा कि ये गुफा के रहस्य से जुड़ा हुआ था। आगे बढ़ते हुए उन्हें गुफा की दीवारों पर अजीब और रहस्य में चितर दिखाए दिये। अचानक उनके सामने एक लंबी सफेद साड़ी में लिपटी आत्मा प्रकट हुई। ये आत्मा गुफा की प्राचीन अभिभावक थी जिसने उन्हें बताया कि ये गुफा श्रापित है और कुटा भी इसी श्राप का शिकार है। श्राप को तोड़ने का एक मातर तरीका गुफा में चिपी एक कठिन पहेली को हल करना था। राम और सोनु ने अपना धैड़े और बुद्धिमानी का उपयोग कर उस पहेली को सुलजाया। जैसे ही पहेली हल हुई श्राप तूट गया। आत्मा ने उन्हें उनकी बहादूरी और दया के लिए धन्यवाद दिया और हमेशा के लिए गुफा से विदा हो गई। कुटा जो अब श्राप से मुक्त हो चुका था खुशी से अपनी पूंच हिलाने लगा। गुफा में अब शांती लोड़ाई थी। राम, सोनू और वाकुत्ता गुफा से बाहर आये और गाव की ओड़ लोटे। गाववालों ने उनकी साहसिक कहानी सुनी और उन्हें नायकों के रूप में सम्मानित किया। इस गर्णा ने सभी को सिखाया कि साहस, दोस्ती और करुणा से किसी भी कठिनाई का सामना किया जा सकता है। उस दिन के बाद से राम, सोनू और रहस्यमी गुफा की कहानी पूरे गाव में प्रेरना और उदाहरन के रूप में जानी जाने लगी।